जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। Shri Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आइए इस विशेष अंक में हम बात करते हैं सूर्य के मेष राशि में परिवर्तन के बारे में। ये परिवर्तन आप सबके लिए शुभ हो, अशुभ को तो हम सोचेंगे ही नहीं। अपनी अपनी सबकी राशियां होती हैं, अपने अपने हिसाब से सबके लगन होते हैं, है ना। अब किसी की कुंडली में सूर्य कहीं है, किसी की कहीं है, लेकिन सूर्य है केवल मेष राशि में। 14 अप्रैल से सूर्य मेष राशि में पदार्पण कर जाएंगे सुबह आठ बजकर के इकतालीस मिनट से, ठीक है। तो हमें सूर्य सदैव हमसे प्रसन्न रहें, ओज तेज की वृद्धि करती रहें, प्रकाश के स्वामी हैं, ब्रह्मांड के नायक हैं। तो सूर्य की कृपा जिस व्यक्ति को प्राप्त हो जाती है, जिंदगी में विशेष चमक उस व्यक्ति की आ जाती है। अब 14 अप्रैल को आठ बजकर के इकतालीस मिनट पर जब सूर्य बदल रहे हैं, उस समय क्या कुंडली बन रही है? थोड़ी सी चिंता की बात क्या है कि राहु वहीं बैठे हैं, सूर्य ग्रहण दोष बन रहा है। देखिए आप अपनी स्क्रीन के ऊपर कुंडली को। 14 अप्रैल आठ बजकर के इकतालीस मिनट पर बनी कुंडली और सूर्य के परिवर्तन की कुंडली है। ये मेष लगन की है। देखो, लगन में ही जिसका मेष लगन होगा उसके लगन में ही सूर्य, बुध और राहु की युति रहेगी। पंचम में चंद्रमा, सप्तम में केतु और उसके दसम में शनि, मकर के। शनि भी 29 अप्रैल को बदल जाएंगे, वो मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, आप देख लेना। और शुक्र मंगल की युति और उसी के साथ बृहस्पति मीन राशि में, बृहस्पति भी अभी अभी बदले हैं 13 तारीख को। अब देखिएगा, कहने का भाव कि सूर्य के साथ राहु आ गए। सूर्य के साथ राहु आने से सूर्य ग्रहण बन जाता है। जिन लोगों के सूर्य बहुत कमजोर हैं, कमजोर हैं, या किसी के द्वादश भाव में ये स्थिति आई हो, या किसी के द्वितीय भाव में ये स्थिति आई हो, नेत्रों के लिए थोड़ी दिक्कत हो सकती है। पंचम भाव में आई हो तो विद्यार्थियों के लिए विद्या की दिक्कत हो सकती है, थोड़ी सी पेट की तकलीफ हो सकती है आम व्यक्ति को भी। सप्तम भाव में आई हो तो थोड़ा सा एक महीने के लिए विवाह को आगे के लिए टाल दिया जाए, जैसे किसी की बिल्कुल शादी आ गई है, या देखो भाई जो उपाय बताऊंगा वो कर ली जाए।
सूर्य हालांकि अपनी उच्च राशि में है, सूर्य की मेष राशि उच्च की होती है, सिंह राशि सूर्य की स्वयं की होती है और तुला राशि में सूर्य नीच के हो जाते हैं, लेकिन राहु के साथ बैठना थोड़ा सा सही नहीं होता। कल किसके साथ क्या हो, भगवान से बढ़िया गणित किसी के पास नहीं है, डरने की आवश्यकता नहीं है। हमारा ध्येय आपको हमेशा अच्छे उपाय देने का रहता है, बस आप उपाय कर लीजिए जितना आपसे बने। अब देखो लगातार तीन ग्रह हो गए, उधर पहले राहु चेंज हुए, फिर बृहस्पति चेंज हुए, अब एकदम सूर्य बदल रहे। तो देखो बदलाव तो कुछ ना कुछ जीवन में बड़ा सबके कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ रहेगा। और सामाजिक रूप से और विश्व के रूप से देखें तो सूर्य का मिलन राहु के साथ कहीं ना कहीं थोड़ा सा अच्छा नहीं होता। खैर, आप नकारात्मक स्थिति में अपने मन को ना ले जाएं, आप सकारात्मक सोचें, जाको राको साइयां मार सके ना कोई, बस ये वाली बात रखें। अब हमें उपाय क्या करने हैं वो आप सब सुन लें। चौदह अप्रैल की सुबह सूर्य भगवान को मीठा जल जरूर अर्पण करना। पांच बार ओम सूर्याय नमः, ओम सूर्याय नमः सूर्य देव को प्रणाम करना और कहना, हे सूर्य नारायण, आपकी कृपा मुझ पर, मेरे पूरे परिवार पर, पूरे विश्व के ऊपर अच्छी सुंदर बनी रहे। दूसरी बात, संभव हो तो आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ अपने घर में बैठ करके जरूर करना। अब पांच रविवार आपको एक कार्य करना है, पांच के आप बल्कि तीन रविवार कर लीजिए, क्योंकि और ग्रहों के भी उपाय काफी थे आपके, छोटे छोटे हो ही हो ही जाते हैं इकट्ठे होके। तीन रविवार, अब एक रविवार तो इसके बाद आएगा आपका, सत्रह तारीख का आएगा, सत्रह अप्रैल का संडे आएगा, तो सत्रह अप्रैल को कर लेना, उसके बाद अगले संडे को, फिर उसके बाद अगले संडे को, क्योंकि सूर्य जो राशि परिवर्तन करते हैं ये एक महीने के लिए करते हैं। एक महीने के बाद अगले महीने इन्हीं दिनों में, यानी कि तेरह चौदह मई के बाद ये अपना राशि परिवर्तन करके राहु के संग से निकल जाएंगे, तो ये अच्छी बात रहेगी। तो आपको तीन रविवार एक उपाय करना है। सुबह सुबह उठे, नहावे धोवे, सूर्य भगवान को पांच बार ऐसे ही मिष्ठान मीठा जल दे करके प्रणाम करें और पांच मीठी रोटी ओम ह्रीम सूर्याय नमः बोल करके, आप लिख लें, ओम ह्रीम सूर्याय नमः बोल करके एक एक रोटी गौ माता को खिला दें। तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास गौ माता के अंदर होता है। गौ माता जब अपना आशीष देती हैं तो बहुत ही जीवन के अंदर आमूलचूल परिवर्तन होता है। पांच रोटी इसलिए क्योंकि सूर्य की जो सिंह राशि है वो पांचवें नंबर पर आती है राशियों के हिसाब से।
ऐसा तीन रविवार जरूर करिएगा। और जो लोग गाय को रोटी नहीं खिला सकते, कहीं व्यवस्था नहीं होती है कि वहाँ गाय नहीं होती है, कुछ नहीं होता है, तो वो लोग क्या करें, तीन रविवार पांच रोटी छोटी छोटी बना लें या पूड़ी बना लें, परोठा बना लें और उसके छोटे छोटे पीसेस करके पक्षियों को डाल दें, ओम ह्रीं सूर्याय नमः बोलते हुए। इसी के साथ एक उपाय और करें, रिंग फिंगर के नीचे होता है सन माउंट, सूर्य पर्वत, तो हर रविवार चौदह तारीख को भी ऐसा कर लेना और हर रविवार अपने इस सूर्य पर्वत पर सीधे हाथ में लाल रंग का तिलक यहाँ भी लगा लेना, संभव हो सके तो मस्तक पर भी लगा लेना, ओम सूर्याय नमः बोलकर या ओम ह्रीं सूर्याय नमः बोलकर, तीन रविवार और एक चौदह अप्रैल को। बस इतना आप कर लीजिए, आपको किसी उपाय करने की आवश्यकता नहीं है। हर संडे जो व्यक्ति आदित्य हृदय स्तोत्र पढ़ता है वैसे ही उसके सूर्य उससे प्रसन्न रहते हैं। रविवार के दिन तांबे के कलश से, तांबे के लोटे से सूर्य को जल दें और तांबे के ही पात्र का यदि अपने जैसे सुबह या सुबह सुबह आप जल पीते हैं या और भी कोई ऐसा कुछ करते हैं तो तांबे के पात्रों का प्रयोग कर सकते हैं, लाल वस्त्रों का प्रयोग कर सकते हैं। अपनी तरफ से रविवार के दिन कोई लाल रंग का एक्स्ट्रा कोई दान भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और तांबे का कड़ा, तांबे की रिंग, इसमें रिंग फिंगर में रवि उंगली, इसको रवि उंगली भी कहा, इसीलिए इसको रवि उंगली भी कहा जाता, इसमें हम धारण भी कर सकते हैं। बस साधको ये उपाय हैं सूर्य के परिवर्तन के, आपको शुभता प्राप्त होगी, आप उपाय करने का प्रयास जरूर करें। और दूसरी बात, हमने जो जो ग्रह परिवर्तन इस महीने होते जा रहे हैं सभी के आपको उपाय बता रहे हैं, मन लगा के करिएगा, आपके ऊपर ईश्वर की कृपा, भगवती की कृपा और इन नवग्रहों की कृपा आपके ऊपर जरूर बरसेगी। विवाह हो, शादी हो, मुंडन हो, कोई भी कार्य हो, हम नवग्रह पूजन करते ही करते हैं और उसमें मुख्य पूजन सूर्य का तो अवश्य ही होता है। उगते सूर्य को पूरा विश्व प्रणाम करता है, इसलिए सूर्य का ये राशि परिवर्तन है, आलस्य मत करना, थोड़ा ज्यादा जितना आपसे बन सके सूर्य नारायण के उपाय जरूर करना। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
गुरुजी मैं गुवाहाटी से आई हूँ और मैंने टीवी में ही आपका प्रोग्राम देखा था जिसमें आपने मुझे मतलब मैंने सुना था उसमें आपने ह्रीम हमसा सूर्य को देखते हुए बताया था तीन माला करने के लिए।
हाँ जी। हम्म।
वो मैंने जब से शुरू किया सॉरी।
एक शक्ति सी, मैं बहुत मुसीबत में रही हूँ, एक पावर सा मेरे अंदर आया और मैंने, मुझे एक नेगेटिविटी दूर हुई और मतलब मैंने ऐसा फील किया कि मैं उस प्रॉब्लम को फेस कर सकती हूँ। और अभी भी मतलब कंटिन्यू है मेरा वो, तब तक शायद जब तक मेरा जीवन रहेगा, जब तक मेरी प्रार्थना पूरी ना हो जाए।
चलिए, बहुत अच्छी बात है।
Thank you so much.
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ Prof.Dharmender sharma जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
शान्तिः।